क्या होता है जब हम खाली पेच पानी पीना शुरू कर देते हैं आपकी बॉड़ी कैसे बेहेव करती है और क्या क्या तबदीलिया आने लगती हैं अगर आप इस हवाले से डिटेल में जाने ना चाहते हैं तो मेरी आज की वीडियो कम्प्लीट देखिएगा सो विदा आउट अनी फॉर दे डिले लेट स्टाट दे वीडियो फस्ट फॉल नीचे दियेगे रेट सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ दियेगे नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस करें ताके मेरी तमाम न्यू आने वा में मौजूद होता है जिससे हमारी बाउल मौमेंट भी मुतासिर हो सकती है साथी साथ बॉडी में टॉक्संस की अमाउंट भी भड़ जाती है इसके इलावा जब हम सो रहे होते हैं हमारा मेटबुलीजम भी स्लो हो जाता है सबसे एहम बात साथ से आठ घंटे की नीम्द क खत्म हो जाती है अंडाजेस्टेट और नाहजम हुआ खाना भी पानी पीने की वजह से बाउल मौमेंट नॉर्मल होने से बॉडी से बहर आ जाता है एक मज़े की बात आप से शेयर करती चलूं क्या आप जानते हैं जैपनिस कवातिन क्यों मर को मात देती हैं और भूडी जोरतें भी जवान नजर आती हैं क्योंके निहार मौ दो से चार ग्लास पानी पीना एक मशूर जैपनिस प्रैक्टिस है पानी या नीम गरम पानी पीने से आपकी स्किन ग्लू करती है और आपकी स्किन की पानी की कमी पूरी होने लगती है और आप फान लाइन्स और रिंक लेमन, हल्दी, सौंफ, जीरा, इमली आलो बुखारा और भिंडी वगरा इन सब को पानी में डाल के पीने के खास फायदे होते हैं जैसे नहार मो पानी में लेमन मिला के पीने से जिसन की अजाफी चर्बी गल जाती है, बलज कुलेस्टरोल कम होता है, दिल की बिमारियों से बचाओ मिलता है और इसमें मुझूद वाइटमन सी आपका चेरा गलो करवाता है पानी में सौफ डाल के पीने से मैदे के अमराज में अफाका होता है, पानी में जीरा डाल के पीने से डाइजेशन बहतर होती है, जीरे वाला पानी आंटी आक्सिडंट होता है और कैंसर के रिस्क को खतम करता है, पानी में हल्दी डाल के पीने से यूटरिस की मुख्लिप बिमारियों से और हड़ियों और पठों के दर्थ से अफाका होता है पानी में इमली आलो बुखारा डाल के पीने से मैदे की गर्मी तजाबियत कम होती है और बीपी कंट्रोल रहता है पानी में भिंडी डाल के पीने से शुगर की बिमारी बेतर होती है और हड़ियों का गु प्रच्छिंग!